नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका हमारे chhattisgarh के इस खास बुलेटिन में। खबरों के साथ मैं हूं रीनू यादव। शुरुआत करेंगे खबरों की। सबसे पहले बात, chhattisgarh को मिलेगी एक और वंदे भारत एक्सप्रेस, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दुर्ग विशाखापट्टनम वंदे भारत एक्सप्रेस का आ, आ, को रवाना करने वाले हैं। प्रधानमंत्री मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर करेंगे रवाना। रायपुर रेलवे स्टेशन पर भव्य कार्यक्रम होगा। कार्यक्रम में राज्यपाल, सांसद और विधायक भी मौजूद रहने वाले हैं। सीएम साय कार्यक्रम से वर्चुअली जुड़ेंगे। तीन सौ किलोमीटर दूरी सिर्फ पांच घंटे में पूरी होगी। बड़ी खबर आपको दे रहे हैं, chhattisgarh को मिलेगी एक और वंदे भारत, जहां प्रधानमंत्री मोदी आज दुर्ग विशाखापट्टनम वंदे भारत एक्सप्रेस को रवाना करने वाले हैं। PM Modi वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे और रवाना करने वाले हैं। रायपुर रेलवे स्टेशन पर भव्य कार्यक्रम होगा। कार्यक्रम में राज्यपाल, सांसद और विधायक भी मौजूद रहने वाले हैं। एक बहुत बड़ी सौगात मिलने जा रही है। सीएम साय कार्यक्रम से वर्चुअली जुड़ेंगे। तीन सौ किलोमीटर दूरी सिर्फ पांच घंटे में पूरी की जाएगी। तो आप ये देखिए, एक बहुत बड़ी सौगात मिलने जा रही है। दरअसल एक बार फिर वंदे भारत रफ्तार भरने की तैयारी कर रही है। रायपुर रेलवे स्टेशन पर ये पूरा जो कार्यक्रम है ये होने जा रहा है, जहां chhattisgarh को एक और बड़ी सौगात वंदे भारत की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद आज देने वाले हैं। दरअसल दुर्ग से विशाखापट्टनम वंदे भारत एक्सप्रेस का को रवाना किया जाएगा और प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे और उसके बाद ये ट्रेन रवाना हो जाएगी। अब रायपुर रेलवे स्टेशन पर भव्य कार्यक्रम होगा। कार्यक्रम में राज्यपाल, सांसद और विधायक मौजूद रहने वाले हैं। सीएम साय कार्यक्रम से वर्चुअली जुड़ेंगे। तीन सौ किलोमीटर दूरी सिर्फ पांच घंटे में पूरी होगी। बड़ी खबर आपको दे रहे हैं रायपुर से। तो कार्यक्रम के मद्देनजर कैसी तैयारियां हैं, क्या खास इंतजामात किए गए हैं, किस तरीके से वहां पर आ, समय के साथ जो कार्यक्रम होगा, इन तमाम चीजों की जानकारी आपको हम देंगे। तो वहीं प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से जुड़ने वाले हैं और हरी झंडी दिखाकर वे ट्रेन को रवाना करने वाले हैं। तो chhattisgarh को एक और बड़ी सौगात मिलने जा रही है, जहां वंदे भारत आज रवाना होने वाली है। प्रधानमंत्री खुद हरी झंडी दिखाकर इस ट्रेन को रवाना करेंगे। तो आज का दिन बहुत ही खास रहने वाला है, क्योंकि आज एक बहुत बड़ी सौगात मिलने जा रही है chhattisgarh को।
और चलिए सीधे रुख करेंगे, संवाददाता मिथिलेश जुड़ गए हैं। मिथिलेश, एक बहुत बड़ी सौगात आज मिलने जा रही है, जहां पर दुर्ग विशाखापट्टनम से वंदे भारत की शुरुआत होने जा रही है। कैसी खास तैयारियां और ये भी बताइए कि क्या क्या सुविधाएं होंगी, किस तरीके से यात्रियों को बहुत बड़ी राहत मिलेगी।
निश्चित रूप से दुर्ग से विशाखापट्टनम तक का जो सफ़र तय करते थे उनको काफ़ी राहत मिलेगी, क्योंकि दुर्ग से जब सफ़र विशाखापट्टनम का तय किया जाता था तो काफ़ी समय भी लगता था, लेकिन जब वंदे भारत स्टार्ट हो जाएगी तो उसके बाद महज आठ घंटों में ये सफ़र पूरा हो जाएगा। जितनी भी अत्याधुनिक सुविधाएं होती है वो वंदे भारत में ट्रेन में सब मौजूद रहेगी। काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार किया जा रहा था इस वक्त का कि जब दुर्ग से ये विशाखापट्टनम ट्रेन रवाना होगी। हालांकि थोड़ा सा ये ज़रूर है कि थोड़ा सा परिवर्तन किया गया है कि अब जो ट्रेन जो है आज जो है वो रायपुर से रवाना होने वाली है, लेकिन आ, फिर भी जब दुर्ग से रोजाना जब ट्रेन निकलेगी तो निश्चित रूप से लोगों को काफ़ी राहत मिलेगा, क्योंकि आ, साउथ इंडिया में रहने वाले लोग बहुत है, यहाँ पर ट्रैफिक बहुत है, लोगों का आना जाना पड़ता है। जब वंदे भारत एक्सप्रेस स्टार्ट हो जाएगी तो समय भी कम लगेगा, क्योंकि लोगों को सुविधाएं भी मिल पाएगी और बहुत सारी ऐसी ज़रूरत है जो पूरी हो पाएंगी। कुछ है उनसे बातचीत करेंगे। देखिए, वंदे भारत स्टार्ट हो रही है, कैसा कितनी राहत मिलेगी इससे?
सभी को ठीक अच्छे राहत मिलेंगे और लोगों के टाइम भी बचेंगे और भीड़ से भी राहत मिलेगा लोगों को, तो लोगों को खुशी ही होगी।
जी, सुविधाएं भी काफ़ी कुछ मिलने वाली है।
हाँ जी, हाँ जी।
किस तरह की सुविधाएं देखते हैं वंदे भारत में? तो काफ़ी अत्याधुनिक सुविधाएं होती है।
हाँ जी, इतना तो मेरे को नहीं पता, अब चलने के बाद पता चलेगा जो भी हो।
जी, तो देखिए, लोगों में उत्साह है क्योंकि दुर्ग से ट्रेन और विशाखापट्टनम तक का सफ़र तय करेगी, आठ घंटे का सफ़र होगा,
बस।
हम्म
सुविधाएं जो है वो तमाम सुविधाएं मिलेंगी। लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे कि दुर्ग से ट्रेन कब शुरू होगी और वो आज दिन आ गया है जब प्रधानमंत्री इसको हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। रायपुर से आज ये ट्रेन आरंभ होने वाली है और जो विशाखापट्टनम तक का सफ़र तय।
वाकई में, और जो यात्रा होगी वो और सुखद होगी, आसान हो जाएगी, कम समय लगेगा और ये बहुत अच्छी बात है। बहुत शुक्रिया आपका मिथिलेश, तमाम तस्वीरें दिखाने के लिए, जानकारी साझा करने के लिए। और अब आगे बढ़ेंगे, जहां बलरामपुर जिले में लगातार बारिश से नदियां उफान पर हैं। कन्हर नदी पर बने एनीकट के ऊपर से पानी बह रहा है। पुलिस ने लोगों से नदी को पार नहीं करने की अपील की है। नदी के किनारे पुलिस गश्त कर रही है। कन्हर नदी छत्तीसगढ़ झारखंड की सीमा पर बहती है। बड़ी खबर आपको दे रहे हैं बलरामपुर से, जहां बलरामपुर जिले में लगातार बारिश से नदियां उफान पर हैं। कन्हर नदी पर बने एनीकट के ऊपर से पानी बह रहा है। पुलिस ने लोगों से नदी को पार नहीं करने की अपील की है। नदी के किनारे पुलिस गश्त कर रही है। कन्हर नदी छत्तीसगढ़ झारखंड की सीमा पर बहती है।
एक और खबर बलरामपुर से, जहां लगातार बारिश से घर में पानी भर गया है। पानी निकासी नहीं होने से घरों में पानी भरा हुआ है। राजपुर के नवकी मोड़ के पास घरों में पानी भर गया है। ये तस्वीर आप देखिए, जहां पर तेज बारिश और इस बारिश का जो असर है वो इतना कि लोगों के घरों के अंदर तक पानी भरा हुआ है और इसे बाल्टी के सहारे धीरे धीरे करके पानी निकाला जा रहा है। आप जरा सोचिए कि जिस घर में ही पूरा पानी भरा होगा उस घर में लोग किस तरीके से रह रहे होंगे। वहां पर जो नींव है वही कमजोर पड़ जाती है और जो कच्चे मकान होते हैं, कच्ची दीवारें होती हैं, वो बहुत ज्यादा प्रभावित भी होती हैं, टूटने का खतरा बढ़ जाता है। और ऐसे ही जो तस्वीरें हैं लगातार सामने आ रही हैं जब लोगों के घरों के अंदर पानी भर जाता है। सीधे रुख करेंगे बलरामपुर से संवाददाता सूरज गुप्ता जुड़ गए हैं। सूरज जी, बहुत मुश्किल होती है जब लोगों के घरों के अंदर पानी भर जाएगा, कैसे वो खाना बनाएंगे, कैसे वो रहेंगे, खासतौर पर उनके बच्चे किस तरीके से जीवन यापन करेंगे, ये बहुत परेशानी का सबब है।
जी बिल्कुल सही कहा आपने कि जिस तरीके से बारिश की वजह से घरों में पानी भरा है, लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ा है। तस्वीर साफ तौर पर बयां करती है कि जिस तरीके से जिले में लगातार हो रही मूसलाधार बारिश की वजह से घर के अंदर पानी भर गया है, लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आप वो तस्वीर भी देख सकते हैं जिसमें ये दिख रहा है कि पैर के काफ़ी ऊपर मतलब घुटने तक पहुँचने वाला है पानी। लोग बाल्टी के सहारे घर से पानी निकाल रहे हैं। रहने और खाने की तमाम चीज़ों को उन्हें दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। आपको बता दें कि जिले में पिछले चौबीस घंटे से लगातार झमाझम बारिश हो रही है। बारिश की वजह से सामान्य जनजीवन काफी प्रभावित है। तो वहीं राजपुर के नौकी मोड़ के पास एक घर में पानी भर गया। आपको बता दें कि यहाँ पर पानी निकासी नहीं होने की वजह से पूरा मामला सामने आया है। घर के लोग काफी परेशान हैं। उनका कहना है कि कई बार यहाँ पर जो निर्माण कार्य चल रहे हैं, नाली नाली के निर्माण कार्य के ठेकेदार से बात की गई कि जल्द से जल्द नाली का निर्माण किया जाए ताकि उनके घरों में पानी ना भरे, लेकिन ठेकेदार उन्हें सिर्फ आश्वासन देते रहे और नतीजा यह रहा कि लगातार बारिश की वजह से उनके घर में पानी भर गया है। लोगों को अब डर सताने लगा कि जिस तरीके से पानी भरा है घर में घर धसकने का डर, कमजोर होने का डर भी उन्हें सताने लगा है, जिसको लेकर लगातार वह पानी निकालने की कोशिश कर रहे हैं, जुटे हुए हैं और लोगों से अपील कर रहे हैं कि जल्द से जल्द यहाँ पर जो नाली का निर्माण कार्य अधूरा पड़ा था उसको पूरा किया जाए। जी।
जी बिल्कुल सूरज, बहुत शुक्रिया आपका जानकारी के लिए। तो ड्रेनेज की अगर व्यवस्था अच्छी होगी तो इस तरीके के हालात नहीं बनेंगे, आ, सुधार करने की बहुत जरूरत है। सूरजपुर में एस ई सी एल के सुरक्षाकर्मियों ने एक युवक की बुरी तरह पिटाई कर दी है। दरअसल चोरी का आरोप लगाकर युवक को बुरी तरह पीटा गया। पिटाई का वीडियो भी सामने आया है। पीड़ित की शिकायत पर पुलिस ने तीन सुरक्षाकर्मियों समेत चार लोगों पर केस दर्ज कर लिया है। भड़गांव थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। देखिए तस्वीरें आप देखिए, सूरजपुर की एक खबर है जहां पर एस ई सी एल के सुरक्षाकर्मियों ने एक युवक की बुरी तरह पिटाई कर दी है। चोरी का आरोप लगाकर युवक को पीटा गया और पिटाई का वीडियो अब सामने आया है। दरअसल पीड़ित की शिकायत पर पुलिस ने तीन सुरक्षाकर्मियों समेत चार लोगों पर केस दर्ज किया है।
सामने से उठाए गार्ड लोग, उसके बाद सवेरिया ऑफिस ले गए और उसके बाद मेरे को ले जाके बहुत मारे, बोलते कि चोरी किया है उसको कबूल तू, उसको नहीं कबूला तो और मेरे को टॉर्चर कर रहे थे और मार पीट रहे थे। छः सात लोग थे चोरी के मामला को
कौन सा एरिया का मामला है?
सवेरिया ऑफिस में ले जाके मारे, दो दिन पहले का है।
तो अभी आप थाने में शिकायत किए हैं?
हम्म अभी किया।
तो देखिए, दरअसल युवक की पिटाई इसलिए की, की गई है क्योंकि लगातार जो चोरियां हो रही थी, इन सुरक्षा कर्मियों को ये शक था कि शायद इसी युवक ने इन चोरियों को अंजाम दिया है। इससे पूछताछ की गई और जब इसने बोला कि इसने कोई भी चोरी नहीं की है, उसके बाद भी इसे बुरी तरह पीटा गया। तीन से चार लोगों ने एक साथ इसके ऊपर लात घूंसे डंडे बरसाए और मार मार कर अधमरा कर दिया। अंबिकापुर में दो बाइकों में जबरदस्त भिड़ंत हो गई। भिड़ंत के बाद दोनों बाइक सवारों में जमकर मारपीट हुई। विवाद बढ़ने के बाद मोटरसाइकिल में आग लग, लगा दी गई। और ये देखिए तस्वीरें, जब मोटरसाइकिल को आग के हवाले कर दिया गया और मोटरसाइकिल पूरी जलकर राख हो गई। दोनों बाइक सवारों में जमकर मारपीट का मामला सामने आ रहा है। अंबिकापुर से आपको ये खबर दे रहे हैं, जहां पर ये बड़ी घटना हुई है और इस दौरान मोटरसाइकिल को भी आग लगा दी गई। देखिए, दोनों मोटरसाइकिल पूरी तरीके से जलकर खाक हो चुकी हैं, जहां दो बाइक सवारों के बीच में मारपीट हुई थी और मारपीट के बाद वाहनों में आग लगाने का मामला सामने आया। राज्य में कलेक्टर एस पी कॉन्फ्रेंस के बाद पुलिस सख्त हो गई है। पेंड्रा में पुलिस ने गांजे गांजे की बड़ी खेप पकड़ी है। पुलिस ने तीन तस्करों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने एक क्विंटल से ज्यादा गांजा भी बरामद किया। तस्करों में से दो लग्जरी गाड़ियां इनके पास से बरामद की गई हैं। साइबर सेल और गौरेला पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई की है। पिछले दस दिनों में नौ अंतर्राज्यीय तस्करों को गिरफ्तार किया जा चुका है। बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, जहां राज्य में कलेक्टर एस पी कॉन्फ्रेंस के बाद पुलिस सख्त हो गई है। पेंड्रा में पुलिस ने गांजे की बड़ी खेप पकड़ी है। पुलिस ने तीन तस्करों को भी गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने एक क्विंटल से ज्यादा गांजा बरामद किया। तस्करों से दो लग्जरी गाड़ियां भी बरामद की गई हैं। साइबर सेल और गौरेला पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई की है। पिछले दस दिनों में नौ अंतर्राज्यीय तस्कर गिरफ्तार किए जा चुके हैं। और ये देखिए, आपने देखा छह बोरियों में गांजा भरा हुआ है। कलेक्टर एस पी कॉन्फ्रेंस के बाद पुलिस काफी सख्त नजर आ रही है और इस तरीके से जो अवैध तरीके से तस्करी की जाती है, नशे की सामग्रियां भी ज्यादातर पकड़ी गई हैं और एक क्विंटल से ज्यादा ये गांजा बताया जा रहा है जिन्हें पकड़ा गया है। और साथ ही इनके साथ तीन तस्करों को भी पुलिस ने धर दबोचा है। और अब इनसे आगे की जांच की बात पूछी जा रही है कि आखिरकार कहां कहां तक इनका नेटवर्क फैला हुआ है, किन किन से इनके तार जुड़े हुए हैं। तीन तस्करों से गिरफ्तार कर उनसे पूछताछ जारी है। तो पेंड्रा का ये पूरा मामला है, जहां पर एस पी कलेक्टर्स कॉन्फ्रेंस के बाद पुलिस एक्शन मोड में नजर आ रही है और अवैध तरीके से जो भी सप्लाई किया जाता है उसे पकड़ा जा रहा है। खास तौर पर नशे पर पाबंदी लगाने के लिए पुलिस सख्ती बरत रही है और सीमा पर, हाईवे पर ज्यादा चेकिंग की जा रही है, क्योंकि यहीं से ज्यादातर नशीले सामानों की सप्लाई होती है। और तकरीबन एक क्विंटल ज्यादा ये गांजा पकड़ा गया है। छह बोरियों में भरकर ले जाया जा रहा था। इनके पास से तीन तस्करों को भी आ, पकड़ा गया और इनके पास से एक क्विंटल से ज्यादा गांजा बरामद हुआ है। और अब खबर जगदलपुर से, जहां मालगाड़ी डिरेल हो गई है। दो वैगन पटरी से उतरे। नगरनार प्लांट से विशाखापट्टनम जा रही थी मालगाड़ी। मौके पर पहुंचे रेलवे के अफसर। कई घंटों बाद क्लियर हुई लाइन। और ये तस्वीरें आप देखिए, जब मालगाड़ी डिरेल हो गई और इस दौरान तुरंत जो सुरक्षाकर्मी मौके पर पहुंचे, रेल रेलवे के अधिकारी मौके पर पहुंचे और अब इसे पटरी पर लाने के लिए जद्दोजहद की गई। कई घंटों बाद लाइन को क्लियर किया जा सका। और संवाददाता विवेक श्रीवास्तव जुड़ गए हैं। विवेक, दो वैगन पटरी से उतर गए हैं, आ, कैसे ये घटनाक्रम हुआ है, कहाँ लापरवाही?
जी देखिए, ये नगरनार से विशाखापट्टनम के बीच में, नगरनार स्टील प्लांट से जो विशाखापट्टनम के बीच में लोहे को एच आर कॉइल लेके जाने के लिए पटरी बिछाई गई है, तो उस पटरी में कहीं ना कहीं खामियां थी। देखिए, लगातार जिस तरीके से बारिश के समय में विशाखापट्टनम रेल लाइन पर हमेशा भूस्खलन या जमीन धंसने का मामला होता, तो कहीं ना कहीं ये पटरी जो है कहीं पर दबी हुई थी, जिसके कारण दो वैगन जो है वो डिरेल हो गए और पटरी से उतर गए थे। और काफी घंटों मशक्कत के बाद में पटरी को सुधारा गया और लाइन को क्लियर किया गया। दो डीरेल हुई थी, दो वैगन वो पूरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो गई थी, तो इसको क्लियर करने में काफी समय लगा। मौके पर ही एन एम डी सी के अधिकारी, रेलवे के अधिकारी और सुरक्षाकर्मी पहुंच गए थे। जी
जी बिल्कुल। और आ, क्या इसे अब सुचारू किया जा सका है? जैसे कि लाइन तो क्लियर कर दी गई है और यहाँ पर याता रेलवे जो यातायात है ये भी प्रभावित हुआ था क्या विवेक?
देखिए, पूरी आ, पूरा आ, पूरी घटना जो है रात की है। उस उस दौरान रात में कोई ऐसी ट्रेन जो है वहां पर जगदलपुर बस्तर आती नहीं है, जिसके कारण यहाँ पर ऐसी स्थिति नहीं बनी कि कोई यातायात बाधित हो। लेकिन यह था कि काफी घंटों के बाद में लाइन क्लियर किया गया और अब यातायात वहां पर सुचारू हो गया, क्योंकि सुबेरे सुबेरे से ट्रेनें जो है विशाखापट्टनम से बस्तर आती हैं और बस्तर से विशाखापट्टनम की ओर जाती हैं, तो ये स्थिति यातायात बंद होने की नहीं बन पाएगी।
चलिए, ये बहुत अच्छी बात है कि किसी को कोई परेशानी नहीं हुई। बहुत शुक्रिया आपका विवेक तमाम जानकारी साझा करने के लिए।
कवर्धा में आगजनी पर कांग्रेस संचार प्रमुख सुशील आनंद शुक्ला ने कहा कि यह बेहद दुर्भाग्यजनक है। कवर्धा की घटना निंदनीय है। उन्होंने इसे प्रशासन और पुलिस की लापरवाही बताया है। उन्होंने आरोप लगाया कि कवर्धा हत्याओं की राजधानी बन चुका है। गृह मंत्री का जिला होने के बाद भी वहां के लोग खुद को सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हैं। तो लगातार हो रही आपराधिक।
है। कवर्धा की घटना निंदनीय है, प्रशासन की लापरवाही है, पुलिस की लापरवाही है। और chhattisgarh में जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, आम आदमी सुरक्षित नहीं है। लगातार आपराधिक घटनाएं बढ़ रही हैं, लोगों की हत्याएं हो रही हैं और हत्याओं का सिलसिला तो कवर्धा तो पूरा हत्याओं की राजधानी बन गया। गृह मंत्री का गृह जिला होने के बावजूद भी वहाँ का नागरिक अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं कर रहा है।
बता दें कि कबीरधाम जिले के रेंगाखार थाना इलाके के लोहारी डीह गांव में पूर्व सरपंच के परिवार से लोगों ने मारपीट की और घर में आग लगा दी थी। इस घटना में एक व्यक्ति की जिंदा जलने से मौत हो गई। शव पूर्व पूर्व सरपंच रघुनाथ साहू के होने की आशंका जताई गई है। घटना की जानकारी मिलने पर मौके पर पुलिस पहुंची, लेकिन गांव वालों ने पुलिस को गांव में घुसने नहीं दिया और पुलिस पर पथराव शुरू कर दिया। इस दौरान एस पी समेत कई पुलिस वालों को चोटें आई हैं। विवाद को बढ़ता देख जिले भर से पुलिस बल को मौके पर बुलाया गया। गांव के लोग घर छोड़कर फरार हो गए। पूर्व सरपंच के घर वाले इस घटना से घायल हुए हैं। इस घटना में घायल होने के बाद इलाज के लिए इन्हें सभी को हॉस्पिटल भेजा गया। पुलिस ने इन इस मामले में अस्सी लोगों को हिरासत में लिया है।
बातें हैं सब सामने आएंगी। जो घटना हुई है उसको कारित करने वाले लोग या जिन्होंने कानून अपने हाथ में लिए वो लोग, पुलिस के ध्यान में सब कुछ है। मैंने विभाग से भी बात की है और कठोर कार्रवाई सब पर होगी। कानून को अपने हाथ में किसी को लेना नहीं चाहिए, लेने का परिणाम गलत होता है।
खबर अंबिकापुर से, जहां पर एक शख्स से सोलह लाख रुपए की ठगी की गई। बताया जा रहा है कि ठग ने एक मेडिकल दुकान संचालक को ठेकेदारी के मुनाफे का झांसा देकर रुपए लिए, फिर रुपए देने से मना कर दिया। अब दुकान संचालक ने अपने पैसे मांगे तो नुकसान बताकर रुपए देने से इनकार कर दिया। तो देखिए, पहले मुनाफे का झांसा दिया, पैसे ले लिए और उसके बाद रुपए देने से मना कर दिया। जब कारण पूछा गया तो इसका कहना था कि इसे कोई फायदा नहीं हुआ है। अंबिकापुर का पूरा मामला है, जहां एक शख्स से सोलह लाख रुपए की ठगी कर ली गई। ठग ने एक मेडिकल दुकान संचालक को ठेकेदारी में मुनाफे का झांसा दिया था, रुपए ले लिए और इसके बाद रुपए देने से मना कर रहा है।